आदिम काल से लेकर आज तक डर ने इंसान को हमेशा ही बेहतर होने में मदद करी है और डर के होने में कोई बुराई नहीं होती। लेकिन जब डर पर हमारा कंट्रोल ना रहे और हमें बिना किसी कारण के किसी खास चीज़ से बहुत ज़्यादा डर होने लगे तो उसे हम फोबिया कहते हैं और आज मैं आपको इसी बारे में कुछ बताने वाला हूँ। पर हम फोबिया के बारे में बात करें, उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आज के इस वीडियो का शानदार एनिमेशन लिव लाइफ की मेरी दोस्त संगीता ने बनाया है और उनके चैनल पर आपको बहुत से मोटिवेशन वाले वीडियो देखने को मिलेंगे। तो उनके चैनल को जरूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन में मिल जाएगी। बात करें फोबिया के कारण की तो ये बेवजह का डर या फोबिया किसी भी बात से हो सकता है और किसी भी कारण से हो सकता है। अधिकतर केसेज में लोगों को ये पता होता है कि ये डर या फोबिया बिना किसी कारण के है, लेकिन वो अपने डर पर कंट्रोल नहीं कर पाते। अब हम आगे बढ़े उससे पहले मैं ये भी बता दूं कि डर और फोबिया में अंतर समझना बहुत ज़रूरी है और ये भी समझना ज़रूरी है कि डर अच्छा होता है और फोबिया बुरा। देखिए दोस्तों, अगर आपको सिर्फ किसी बात से डर लगता है और आपके पास उस डर का कारण है और डरने की वजह प्रैक्टिकल है तो आप सही है, आप समझदार हैं। ये डर आपको फाइट या फ्लाइट के लिए कहता है और आपको इस तरह के डर से फ़ायदा होता है। लेकिन अगर आपके पास आपके डर का कोई कारण नहीं है या फिर आपके डर की कोई वजह प्रैक्टिकल नहीं है तो ये फोबिया है और ये आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अगर आपके सामने सांप आ जाए और आपको उससे डर लगे तो ये फोबिया नहीं है, ये समझदारी है। ऐसी कंडीशन में आपका डर आपको बताएगा कि सांप के काटने से आपकी जान जा सकती है, तो या तो आपको सांप से बचकर दूर भाग जाना चाहिए और अगर आपके पास वो ऑप्शन नहीं है तो सांप को किसी ना किसी तरह से मार देना चाहिए। अब यहाँ आप भागना या मारना दोनों ही डर की वजह से करेंगे और ऐसा डर जो रैशनल है, जिसकी एक वजह है और इस डर से आपको फायदा होता है। अब हम दूसरी कंडीशन लेते हैं कि जब आपके सामने सांप का फोटो आ गया और आप डर के मारे बौखलाने लगे, या फिर किसी ने सांप कह दिया तो आप डर गए, या फिर आपने सिर्फ सांप के बारे में सोच लिया तो भी आपको डर से पसीने छूटने लगे, तो ये फोबिया है। अगर आपको 30 फीट की ऊंचाई से देखने पर डर लगता है तो ये समझदारी है, क्योंकि इतनी ऊंचाई पर सभी को डर लगता है। लेकिन अगर आप 3 फीट की ऊंचाई से डरते हैं तो ये फोबिया है। अगर आप लिफ्ट में फंस गए हैं और किसी की आवाज़ देने पर भी कोई नहीं आ रहा और आप डरते हैं तो ये ह्यूमन नेचर है। लेकिन अगर आपको लिफ्ट में जाने में भी डर लगता है तो ये क्लॉस्ट्रोफोबिया है, जो कि गलत है। अब हम बात करते हैं कि फोबिया होता क्यों है। कुछ केसेज में फोबिया होता है बचपन के बुरे अनुभव के कारण, जो कि आपके बड़े होने के बाद भी हो सकता है। जैसे कि अगर आप बचपन में किसी बंद जगह पर फंस गए तो उस बुरे अनुभव की वजह से बड़े होने पर आपको क्लॉस्ट्रोफोबिया हो सकता है। कई बार ये आप अपने परिवार के लोगों से भी सीख सकते हैं। उदाहरण के लिए कॉकरोच, छिपकली या मकड़ी से फोबिया ऐसा ही है जो आप अपने परिवार के लोगों को देख करके सीखते हैं। कभी-कभी फोबिया ट्रॉमा के कारण भी होता है, यानी कि आपके साथ कोई एक्सीडेंट हो गया और आप उससे डरने लगे। मैं मेरा उदाहरण देकर बताता हूँ तो मुझे थोड़े वक्त तक छत के पंखे से हल्का सा फोबिया था और आज भी मैं पंखे के नीचे तभी सोता हूँ जब मजबूरी हो। हालांकि मेरा फोबिया हमेशा कंट्रोल में रहा है तो इससे मेरी लाइफ पर कोई बड़ा असर नहीं हुआ, लेकिन मुझे ये डर हुआ था एक एक्सीडेंट के कारण। मेरा छत पंखा मेरे सर से 9 इंच की दूरी पर गिरा था और अगर पंखा 10 मिनट पहले गिरा होता तो मैं आज है नहीं था हो गया होता।
क्योंकि दस मिनट पहले मैं बिल्कुल वहीं सो रहा था और मेरी वाइफ ने सिर्फ एक मजाक की वजह से मुझे दूसरी जगह खसका कर मेरी जान बचा ली थी। तो पंखे से मेरा फोबिया एक्सीडेंटल कारणों से था और अगर आज भी मैं पंखे के नीचे सोना या बैठना पसंद नहीं करता हूं तो कारण आप समझ सकते हैं। हम बात करें फोबिया के ट्रीटमेंट की तो सबसे अच्छी बात यह है कि लगभग सभी तरह का फोबिया ठीक हो सकता है। अगर आप मजबूत इच्छा शक्ति के मालिक हैं तो आप बिना किसी मदद के फोबिया से बाहर निकल सकते हैं और अगर आपका फोबिया ज़्यादा स्ट्रांग है तो आपको थोड़ी मदद लेने की जरूरत होगी। फोबिया से बाहर निकलने का सबसे अच्छा तरीका है अपने डर से धीरे धीरे दोस्ती करना या ग्रेजुअल एक्सपोजर देना और सच्चाई को समझना। उदाहरण के लिए अगर आपको छिपकली से फोबिया है तो आप पहले ये समझ लो कि छिपकली कितना नुकसान कर सकती है और उससे कितनी दूरी ठीक है। इसके बाद आप छिपकली के फोटो को दूर रख कर देखिए, उसके बाद उसको थोड़ा पास में रख कर देखिए और फिर बाद में उस फोटो को टच करके देखिए। अब अगर छिपकली दीवार पर है तो आपको उससे डरने की जरूरत नहीं है। अगर छिपकली आपके पास आ भी गई तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, पर छिपकली को हाथ लगाना समझदारी नहीं है, क्योंकि उसकी चमड़ी पर कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि आपको खुजली दे सकते हैं या दूसरे नुकसान दे सकते हैं। तो छिपकली से उतनी दूरी बनाकर रखना समझदारी होती है। ऐसे ही अगर आपको ऊंचाई का डर है तो इसे आप ग्रेजुअल तरीके से दूर कर सकते हैं। पहले सच्चाई को समझिए कि ऊंचाई से कब डरना ठीक है और कब नहीं। उसके बाद पहले कुछ सीढ़ियों पर जाइए, फिर थोड़ा ऊपर, फिर थोड़ा ऊपर और फिर थोड़ा ऊपर। लगभग सभी तरह का फोबिया आप इस टेक्निक से दूर कर सकते हैं। बस जब आप इस तरह की टेक्निक को आजमाएं तो ये ध्यान रखिएगा कि आप कभी भी अकेले ना रहें, बल्कि किसी को अपने साथ रखें और, और सबसे अच्छा ये होगा कि आप अपने डॉक्टर की देखरेख में ही ये काम करें। इसके साथ ही कुछ प्लेसिबो मेडिसिन भी आती हैं जो कि फोबिया पेशेंट को दी जाती हैं। दोस्तों, अगर आप फोबिया के पेशेंट हैं और ये वीडियो खुद के लिए देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी बंद कर दीजिए। प्लीज़ प्लेसिबो मेडिसिन के बारे में मत सर्च करिएगा और एक अच्छे साइकोलॉजिस्ट से बात करिए ताकि आपको सबसे ज़्यादा फायदा हो। पर अगर आप ये वीडियो किसी और के लिए देख रहे हैं तो कंटिन्यू रख सकते हैं। अब हम बात करें प्लेसिबो मेडिसिन की या प्लेसिबो इफेक्ट की तो कई बार आपको कोई बीमारी नहीं होती पर आपको लगता है कि बीमारी है तो डॉक्टर आपको कुछ दवाइयाँ दे देते हैं जो दिखने में तो दवाई होती है लेकिन असल में उसमें कुछ होता नहीं। दवा खाने के बाद पेशेंट के दिमाग में लगता है कि हाँ अब उसे फ़ायदा मिल रहा है और उसके बाद उसका डर थोड़ा कम हो जाता है और जो पहले मैंने मेथड बताई हैं उस तरीके से वो अपने डर को आसानी से कंट्रोल कर लेता है। अब दोस्तों यहाँ आपको ये समझने की ज़रूरत है कि फोबिया किसी भी कारण से हो सकता है और उसका इलाज सभी के लिए अलग अलग हो सकता है। तो आप किसी भी मेथड को फॉलो करने के पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर बात कर लीजिए, उनकी सलाह लीजिए ताकि आपको सबसे अच्छे नतीजे मिल सकें। दोस्तों आप यहाँ ये भी ध्यान रखिए कि ये वीडियो सिर्फ जानकारी देने के मकसद से दिया गया है और इसे ट्रीटमेंट मत मानिए। हम यहाँ सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि दुनिया में हर तरह का फोबिया ठीक हो सकता है, बस आपको सही मेथड फॉलो करने की ज़रूरत होती है। अब आप इस वीडियो के बारे में अपनी राय मुझे बताइएगा, वीडियो को सभी के साथ शेयर जरूर करिएगा और अगर आप बहुत सारी काम की जानकारी, हेल्थ वाली जानकारी देखना चाहते हैं तो मेरे साथ साथ मेरी दोस्त संगीता के चैनल live life को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और उनका एक वीडियो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो आप वीडियो को शेयर करिए, संगीता को सब्सक्राइब करिए और मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में। तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।